नमस्ते दोस्तो जैपुर जायका में आपका फिरसे स्वागत है दोस्तो आज हम लस्सी बनाएंगे तो थोड़ी डिफरेंट होगी है लस्सी इसमें आप केसर और बदाम डालेंगे तो आए बनाते इस हेल्दी से लस्सी को तो लस्सी के लिए देखिए मैंने 15-20 बदाम रात को पानी में भीगो दिये थे सुबह ने मैं अच्छे से छील लिया है और पानी से धो लिया है तो बिल्कुल साफ पानी कर लें इसका और इसे हमें दर दरा सा मिक्सी में दूद के साथ पीस लेना है तो बहुत फाइन पेस ना बनाए और ये देखिए मैंने गरम दूद में केसर भी होती है थोड़ी सी तो बहुत अच्छा कलर आ गया है इसे एक साइड में रख दे और पीसने के बाद देखिए बदाम इस तरह से होगी थोड़े दाने होंगे मूँ में आएंगे अच्छे लगेंगे तो फाइन बंचम मैं जीअल डालन रहीं ध便 गलास के लिए तो इसी बीजीनी लिए मैंने यहां पर इसे फिर्से मिला लेंगे इसके बाद जो हमने ब्यदाम पीसी था हम बो डलेंगे इसमें और इसे हम अच्छे से फिट लेंगे तो चीनी बदाम धहीं अच्छे से मिल जाएगा अब इसमें देखिए एक छोटा ग्लास हम दूट डालेंगे दूट से थोड़ा इसका टीस बतल जाता है खटापन कम हो जाता है और बहुत क्रीमी सा टेक्शर आता है और थोड़ा सा देखिए हम यहां केवड़ा एसेंस डाल रहा है यह अगर आपके पास है तो आप डाले न आप डाल दीजिए इससे बहुत अच्छा केसर का फ्लेवर आएगा और कलर भी चेंज हो जाएगा तो इसे हम बहुत अच्छे से मिला लेना है और ठंडा करने के लिए इसमें अब हम थोड़ा सा परफ डालेंगे और दूद है सब कुछ आप ठंडा ही ले इसमें तो यह मि जाए डालेंगे थोड़ा केसर और वदाम से हम उपर से गार्णिश करेंगे तो यह बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लसी रेडी है तो अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें